और दूरदर्शी वो व्यक्ति होता है जो अपनी यात्रा को आरंभ करने से पहले ही देख सकता है कि इसका अंत किस प्रकार है या किस प्रकार इसकी समृद्धता हमारे देश को और सशक्त कर रही है। ऐसे ही दूरदर्शी व्यक्तित्व का नेतृत्व हमारे देश को मिला है। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री महोदय आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी, जिनके नेतृत्व में भारत न केवल हमारे देश में ही एक आत्मनिर्भरता का प्रतीक नहीं बना, उसके साथ साथ विश्व पटल पर भी पूरी तरह से हम सभी लोगों की उपलब्धियां चमक रही हैं और ये उपलब्धियां हम सभी लोगों के सहयोग से हैं। कहा जाता है ना कि सहयोग में वो ताकत होती है जो नक्षत्र के योग को भी बदल देती है, और इस योग को बदलने हेतु माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया है। आप सभी से अनुरोध करती हूं कि अपने अपने स्थान पर खड़े होकर श्री नरेंद्र मोदी जी का स्वागत एक बार पुनः करें और उनके आगमन को सत्कार दें, सम्मान दें। आपका बहुत बहुत स्वागत महोदय। आज आपके यहां आने से ये जो लगभग इक्यावन हजार करोड़ के निवेश की परियोजनाएं हैं, इसकी समृद्धि मध्य प्रदेश के हर घर तक पहुंचेगी और उसके साथ साथ धीरे धीरे हमारे देश के हर कोने को सशक्त करेगी। हम आपके आभारी हैं कि आज आपने इन परियोजनाओं को मध्य प्रदेश की धरती से पूरे देश को समर्पित करने का यह निर्णय लिया और आपके इस निर्णय का हम स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। उनचास हजार करोड़ के निवेश से B P C L बीना रिफाइनरी के परिसर में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स के तहत आप सभी को हम बता दें कि प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप में लगभग एक लाख रोजगार का सृजन होगा और इस सृजनात्मकता की ताकत के साथ माननीय प्रधानमंत्री महोदय हम सभी लोगों के बीच यहां पर उपस्थित हैं। आत्मनिर्भर भारत का ये उद्देश्य जीवंत करने हेतु हम सभी लोग यहाँ एक दूसरे के साथ एकजुट हैं। आप सभी लोगों का उमंग एवं उत्साह इस बात को प्रतिबिंबित करता है कि किस प्रकार माननीय प्रधानमंत्री जी की सकारात्मक ऊर्जा हम सभी लोगों के बीच, हम सभी लोगों की रगों में दौड़ रही है। आपका हम अभिनंदन करते हैं। मध्य प्रदेश की इस धरती में जहां हम सभी लोग संस्कृति और इतिहास को हमेशा से दृढ़ पाते हैं, अब यहां आत्मनिर्भरता की दृढ़ता भी देखने को मिलेगी और उस दृढ़ता में सौंदर्य का कस्तूरी तिलक लगाने हेतु हमारे साथ उपस्थित हैं भारत के माननीय प्रधानमंत्री महोदय आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी। खुली जीप में सवार सभी लोगों का अभिवादन स्वीकार करते हुए साथ ही मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री महोदय श्री शिवराज सिंह चौहान जी भी इस खुली जीप में माननीय प्रधानमंत्री जी के संग उपस्थित। आप सभी लोगों का हम अभिनंदन करते हैं। आज के इस कार्यक्रम में ऐसा स्वागत करते हैं जो आपके और हमारे बीच एक ऐसी अटूट सूत्र को बांध देगा जो सूत्र सदा के लिए इस देश को आत्मनिर्भरता का गौरव देगा। एक बार पुनः हम स्वागत करते हैं हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री महोदय आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी। आप हमारे इस कार्यक्रम में पधारे हैं और अब से कुछ ही क्षणों पश्चात जब आप यहाँ मंच पर उपस्थित होंगे तो मध्य प्रदेश की भूमि से हमारे हर घर तक आत्मनिर्भरता को पहुंचाने हेतु लगभग इक्यावन हजार करोड़ के निवेश की परियोजनाओं का समर्पण आपके शुभ कर कमलों से किया जाएगा। आपको हम बता दें कि माननीय प्रधानमंत्री महोदय अब धीरे धीरे उस प्रदर्शनी की ओर अग्रसर हो रहे हैं जो प्रदर्शनी पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स एवं दस औद्योगिक परियोजनाओं की लगाई गई है। बीपीसीएल बीना रिफाइनरी के परिसर में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स जो बनाया जाएगा उसकी प्रदर्शनी लगाई गई है और इस प्रदर्शनी में हम आपको बताना चाहेंगे कि पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की बारीकियों को पूरी तरह से दिखाया गया है, उसका व्याख्यान किया गया है कि क्या-क्या विशेषताएं इस पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की हैं और उन विशेषताओं को देखने, उन विशेषताओं का जायजा लेने और उनकी पूरी तरह से बारीक से बारीक जानकारी को पाने हेतु माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्री नरेंद्र मोदी जी प्रदर्शनी की ओर अग्रसर हैं।
आपको ये बताते हुए हमें बहुत गर्व हो रहा है कि ये अत्याधुनिक फीड क्रैकर इकाई जो कि बारह सौ के टी पी ए पॉलीइथिलीन और पॉलीप्रोपिलीन का उत्पादन करेगी, जो प्लास्टिक, कपड़ा, पैकेजिंग और फार्मा जैसे विभिन्न क्षेत्रों के लिए एक महत्वपूर्ण घटक होता है। वर्ष दो हज़ार अट्ठाईस तक इस इकाई का व्यावसायिक उत्पादन भी आरंभ हो जाएगा और इस उत्पादन के आरंभ के साथ ही हर घर में आत्मनिर्भरता का परचम लहराएगा और हमारा ये देश दृढ़ता की एक और नई मिसाल कायम करेगा। आपको बता दें कि ये परियोजना मजबूत पर्यावरणीय स्थिरता पर आधारित है। इस इकाई में पर्यावरण पर न्यूनतम प्रभाव डालने के उद्देश्य से उन्नत एवं मॉडर्न तकनीकों का उपयोग किया गया है। ये इकाई देश की आयात निर्भरता को कम करके भारत के आत्मनिर्भर भारत दृष्टिकोण को पूर्णतः जीवंत करेगी। पेट्रोलियम क्षेत्र में डाउनस्ट्रीम उद्योगों के विकास को भी प्रेरित करेगी। ये योजना बीना के पास बुंदेलखंड क्षेत्र में एक मेगा पेट्रोकेमिकल पार्क के विकास की संभावनाओं को भी जन्म देगी और जहां संभावनाएं होती हैं तो उन्हें संपूर्ण करने की चुनौती हम सभी लोग ले सकते हैं, क्योंकि जब संभावनाएं दिखाई देती हैं तो वो स्वप्न को आकार देती हैं। माननीय प्रधानमंत्री महोदय आज मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में विकसित होने वाली कुल दस औद्योगिक परियोजनाओं की आधारशिला भी रखेंगे। आपको हम बता दें कि ये प्रदर्शनी पूरी तरह से उन बारीकियों की जानकारी देती है जो कि पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स के बारे में है और साथ ही उत्पाद किस प्रकार अन्य औद्योगिक क्षेत्रों को भी विकसित कर सकते हैं, आम लोगों की जीविका को प्रभावित कर सकते हैं, उसकी जानकारी भी इस प्रदर्शनी में दी गई है। वाकई में ये सच कहा जाता है कि कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए, कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं मन चाहिए, साधन सभी जुट जाएंगे, संकल्प का धन चाहिए। और संकल्प के इस धन को लेकर हमारे मान्यगण भी यहाँ मंच पर उपस्थित हो रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री महोदय प्रदर्शनी का जायजा ले रहे हैं। इस प्रदर्शनी में I T park की जो परिकल्पना की गई है मध्य प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में, उसे भी दर्शाया गया है। आपको हम बता दें कि नर्मदापुरम जिले में दो सौ सत्ताईस दशमलव पाँच चार एकड़ में विद्युत एवं नवीकरणीय ऊर्जा उपकरण विनिर्माण औद्योगिक क्षेत्र को विकसित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त Indore में दो नए I T park का भी शिलान्यास होगा, जो स्वयं माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्री नरेंद्र मोदी जी के शुभ कर कमलों द्वारा किया जाएगा। ये नए I T parks I T और I T E S क्षेत्र में परिवर्तनकारी बदलाव लाएंगे। इन पार्क्स में जो निवेश होंगे वो रोजगार के और बड़ी-बड़ी संभावनाएं हम सभी लोगों के समक्ष प्रदर्शित करेंगे। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के समीप होने के कारण रतलाम में मेगा इंडस्ट्रियल पार्क का निर्माण किया जाएगा, जो मालवा क्षेत्र में औद्योगिक विकास को बढ़ावा देगा। हम आपको बता दें कि ये मेगा इंडस्ट्रियल पार्क कपड़ा, ऑटोमोबाइल, फार्मास्यूटिकल, इन सभी क्षेत्रों के लिए एक बड़े केंद्र के रूप में उभरेगा। शाजापुर, गुना, मऊगंज, आगर मालवा, नर्मदापुरम और मक्सी में छह नए औद्योगिक क्षेत्र भी विकसित किए जाएंगे। उनका आज यहाँ पूरे देश को समर्पण माननीय प्रधानमंत्री जी के शुभ कर कमलों द्वारा किया जाएगा। इसका उद्देश्य है राज्य में संतुलित क्षेत्रीय विकास को बढ़ावा देना। इन परियोजनाओं से अधिकाधिक रोजगार पैदा होंगे और वो रोजगार न केवल हमारे आज के समाज को बल्कि हमारी आने वाली पीढ़ी को भी दृढ़ता प्रदान करेंगे। आज का ये शिलान्यास समारोह मध्य प्रदेश के लिए एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है, जहां राष्ट्र विभिन्न प्रकार के उद्योगों के माध्यम से प्रगति और आर्थिक विकास का साक्षी बनेगा। निसंदेह आज माननीय प्रधानमंत्री महोदय के शुभ कर कमलों द्वारा होने वाले ये शिलान्यास आर्थिक एवं औद्योगिक परिदृश्य में क्रांतिकारी बदलाव लेकर आएंगे और देश के सुनहरे भविष्य का निर्माण करेंगे। वो भविष्य जो आप हैं, हम हैं, वो भविष्य जो हमारे घरों के बच्चे भी हैं। तो आप सभी लोग, आप सभी आगंतुक जो आज के इस कार्यक्रम में अपनी दृढ़ता, अपनी शक्ति और अपने संबल के साथ उपस्थित हैं, आप सभी को मैं शिल्पा भावना एक बार पुनः प्रणाम करती हूँ, नमस्कार करती हूँ। आज के इस कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्री नरेंद्र मोदी जी के शुभ कर कमलों द्वारा उनचास हजार करोड़ के निवेश से बी पी सी एल बीना रिफाइनरी के परिसर में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स का शिलान्यास होगा और साथ ही अठारह सौ करोड़ की दस नई औद्योगिक परियोजनाओं का शिलान्यास होगा। यानी मध्य प्रदेश की इस धरती को लगभग इक्यावन हजार करोड़ के निवेश के उपहार मिलने वाले हैं।
आज का हमारा ये कार्यक्रम हमारी इस मातृभूमि को प्रणाम है। आज का हमारा ये कार्यक्रम सशक्तिकरण दे रहा है। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिएगा माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्री नरेंद्र मोदी जी। प्रतिष्ठा और प्रताप के परिचालक श्री नरेंद्र मोदी जी यहाँ मंच पर उपस्थित हैं। आप सभी की तालियों की गड़गड़ाहट के साथ हम उनके स्वागत को सत्कार देंगे। जोरदार तालियां हो जाएं प्लीज आप सभी की। आपका हम बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं, प्रणाम करते हैं, स्वागत करते हैं। मंच पर उपस्थित हमारे मान्यगणों के की उपस्थिति को भी हम सम्मान देते हैं। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी मंच पर हमारे साथ, श्री शिवराज सिंह चौहान जी मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश, श्री हरदीप सिंह पुरी जी केंद्रीय मंत्री पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार केंद्रीय मंत्री सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, श्री प्रहलाद सिंह पटेल जी केंद्रीय राज्य मंत्री जल शक्ति मंत्रालय, श्री गोपाल भार्गव जी लोक निर्माण मंत्री मध्य प्रदेश, श्री भूपेंद्र सिंह जी नगरीय विकास मंत्री मध्य प्रदेश, श्री गोविंद सिंह राजपूत जी राजस्व एवं परिवहन मंत्री मध्य प्रदेश, श्री अरविंद भदौरिया जी प्रभारी सागर क्षेत्र एवं सहकारिता एवं लोक प्रबंधन मंत्री, श्री राजवर्धन सिंह दत्तीगांव उद्योग नीति एवं निवेश प्रोत्साहन मंत्री, श्री वी डी शर्मा जी प्रदेश अध्यक्ष, श्री राज बहादुर सिंह जी माननीय सांसद महोदय, साथ ही विधायकगण श्री शैलेंद्र जैन जी, श्री प्रदीप लारिया जी एवं श्री महेश राय जी, आप सभी का इस मंच पर बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन। मित्रों, सप्त सुरों के घट सजाकर, मंगल ऋतुओं के पुष्प चढ़ाकर, मन वीणा के तार केवल एक ही बात कह रहे हैं और वो है स्वागतम, शुभ स्वागतम। भारत के माननीय प्रधानमंत्री महोदय आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी इस मंच पर हमारे साथ हैं और आपके सत्कार हेतु सर्वप्रथम मैं अनुरोध करना चाहूंगी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी से कि आप माननीय प्रधानमंत्री महोदय को पुष्प गुच्छ भेंट करके उनका स्वागत करें। आज के कार्यक्रम में आपका अभिनंदन करें। आप सभी की तालियों की गड़गड़ाहट के साथ हम इस स्वागत को सत्कार देंगे।
साथ ही ये सांची स्तूप हम आपको भेंट करना चाहेंगे आज के दिन की स्मृति को चिरस्थायी रूप में अंकित करने हेतु। सांची स्तूप की ये लघु संरचना आपको भेंट की जाती है। सांची स्तूप जो मध्य प्रदेश के इतिहास की दृढ़ता का परिचायक है। आपका बहुत बहुत अभिनंदन, धन्यवाद महोदय। दोस्तों, कोई भी कार्य जब किया जाता है तो उसके लिए परिश्रम बहुत जरूरी है, तो इसीलिए इस बात को याद रखना है कि उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथै। कोई भी कार्य उद्यम के बिना नहीं होता। और आज का ये जो मंच है, जो परियोजनाएं आप सभी को समर्पित की जा रही हैं, ये उद्यम का ही प्रतिबिंब है। तो आप सभी लोगों की करतल ध्वनि के बीच मैं आमंत्रित करना चाहूंगी केंद्रीय मंत्री पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस श्री हरदीप सिंह पुरी जी को स्वागत संबोधन हेतु आपकी तालियों की गड़गड़ाहट के साथ उनका स्वागत करेंगे।
परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी, मध्य प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल में मेरे वरिष्ठ साथी डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी एवं श्री प्रहलाद सिंह पटेल जी, मध्य प्रदेश सरकार के मंत्री गण, यहाँ उपस्थित स्टेट प्रेसिडेंट और सांसद श्री वी डी शर्मा जी, विधायक गण, मंच पर उपस्थित सभी अतिथिगण, अधिकारियों, देवियों और सज्जनों, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय की ओर से मैं आप सबका हार्दिक स्वागत यहाँ पे करता हूं। माननीय प्रधानमंत्री जी, जब आपने दो हज़ार चौदह में दायित्व संभाला, उस समय देश की क्या स्थिति थी और नौ साल के विकास कार्य के बाद आज क्या स्थिति है। दो हज़ार चौदह में भारत में पैंतालीस प्रतिशत ऐसे परिवार थे जिनको गैस का सिलेंडर नहीं मिलता था, गैस सिलेंडर के लिए लाइनें लगती थी। आज आपने दो हज़ार चौदह के चौदह करोड़ कनेक्शन को लेकर आज देश भर में बत्तीस करोड़ गैस के सिलेंडर के कनेक्शन हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी, पिछले तीन साल में जो समस्याओं का सामना करना पड़ा, आपने देश में दो सौ बीस करोड़ से अधिक वैक्सीन बनवाई, मुफ्त बांटवाई, दुनिया भर में सौ से अधिक देशों को ये वैक्सीन मुफ्त पहुंचवाई और इसी समय आपने देश के अस्सी करोड़ हमारे भारतीय नागरिकों को दिन में तीन समय का ड्राई राशन भी पहुंचाया।
दुनिया में जो कच्चे तेल के दाम पे जो तकलीफें हमने देखी, तेल का दाम उन्नीस डॉलर छप्पन सेंट से लेके एक सौ अट्ठाईस डॉलर पर बैरल पहुंच गया। भारत एक ऐसा देश है, आप दुनिया भर में देख लीजिए, विकसित देशों में कच्चे तेल का, पेट्रोल और डीजल का दाम तीस, चालीस, पचास प्रतिशत बढ़ा। भारत के आसपास जो देश हैं वहां पे भी साठ सत्तर प्रतिशत पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े। माननीय प्रधानमंत्री जी, आपने ऐसे कदम उठाए और पिछले दो साल में भारत में पेट्रोल का दाम बढ़ा नहीं, पांच प्रतिशत कम हुआ। डीजल का दाम भी पॉइंट टू परसेंट कम हुआ। आपने ये कैसे किया? आपने दो समय, नवंबर दो हज़ार इक्कीस और मई दो हज़ार बाईस में ऑन टू ओकेजन्स आपने सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कम की और जो भारतीय जनता पार्टी के राज्य हैं उन्होंने अपना वैट भी कम किया। आज ये स्थिति है हमारे पास कि जो bjp की डबल इंजन सरकारें हैं वहां पे आप कार्य विकास का काम देखें और बाकी जगह देखें तो सही पता लगता है। मैं आपकी अनुमति हो तो मैं एक मिनट लेके मध्य प्रदेश के कुछ आंकड़े आपके सामने रखना चाहता हूं। मध्य प्रदेश में दो हज़ार चौदह में पेट्रोल पंप थे दो हज़ार आठ सौ चौवन, आज दो हज़ार तेईस में पेट्रोल पंप है पांच हज़ार नौ सौ अड़तीस, एक सौ आठ प्रतिशत की बढ़ाई बढ़ोतरी हुई है। एल पी जी डिस्ट्रीब्यूटर थे दो हज़ार चौदह में आठ सौ पैंसठ, आज है एक हज़ार पांच सौ बावन, अस्सी प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। एल पी जी कनेक्शन थे लाख सत्तर लाख थे दो हज़ार चौदह में, मध्य प्रदेश में आज एक सौ पचासी लाख कनेक्शन है, एक सौ सत्तर प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। और आप एल पी जी पेनिट्रेशन देखें, जैसे देश में पैंतालीस परसेंट था, पैंतालीस पचपन परसेंट था, यहाँ पे चौवन फोर्टी फोर परसेंट था, आज सौ प्रतिशत एल पी जी पेनिट्रेशन है यहाँ पे और एक सौ सत्ताईस प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है। पाइप नेचुरल गैस दो हज़ार चौदह में दो हज़ार सात सौ कनेक्शन थे, आज दो लाख पंद्रह हजार एक सौ पचासी, सात हजार छह सौ बत्तीस प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है। सी एन जी के स्टेशन मध्य प्रदेश में पहले पंद्रह थे, आज दो सौ पचहत्तर है, एक हजार सात सौ पैंतीस प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। और नेचुरल गैस पाइपलाइन किलोमीटर में आठ सौ दो किलोमीटर थी दो हज़ार चौदह में, आज छह हज़ार आठ सौ बासठ है, सात सौ पचपन प्रतिशत। माननीय प्रधानमंत्री जी, जब आप मुख्यमंत्री थे गुजरात के, आपने उस समय दहेज में एक पेट्रोकेमिकल प्लांट बना के वहां पे रोजगार, समृद्धि और विकास का कार्य बनाया। मुझे पूरा विश्वास है आज ये जो पेट्रोकेमिकल प्लांट की जो एक्सपेंशन हो रही है और जो एथिलीन क्रैकर प्लांट बन रहा है, इससे रोजगार, समृद्धि, विकास होगा और बुलंद बुंदेलखंड की एक बुलंद बुंदेलखंड का एक शानदार विकास का कार्य यहां पे बढ़ेगा और शुरू होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की, भारत माता की, धन्यवाद।
धन्यवाद महोदय। और अब समय है लगभग इक्यावन हजार करोड़ की योजनाओं के उपहार के समर्पण का, लेकिन उससे पहले मैं अनुरोध करना चाहूंगी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री महोदय श्री शिवराज सिंह चौहान जी से कि आप इस सभा को संबोधित करें। आपकी करतल ध्वनि के साथ उनका अभिनंदन करेंगे।
बोलिए भारत माता की। बीना से दिल्ली तक आवाज जानी चाहिए। बोलिए भारत माता की, भारत माता की। हम सबके सौभाग्य से आज हमारे बीच पधारे हुए हमारे प्रिय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी, दोनों हाथ ऊपर उठा के ताली बजा के स्वागत कीजिए मोदी जी का, वंदन कीजिए मोदी जी का, अभिनंदन कीजिए मोदी जी का। आदरणीय श्रीमान हरदीप पुरी जी हमारे केंद्रीय मंत्री, आदरणीय वीरेंद्र जी केंद्रीय मंत्री, आदरणीय प्रहलाद जी केंद्रीय मंत्री, आदरणीय बी डी शर्मा जी प्रदेश अध्यक्ष, आदरणीय गोपाल जी, भूपेंद्र जी, गोविंद जी, अरविंद जी, हमारे सांसद जी राज बहादुर जी, हमारे यहाँ के विधायक महेश जी, भाई शैलेंद्र जी, प्रदीप जी, हमारे उपस्थित सभी साथी, प्रिय बहनों, भाइयों और भांजे भांजियों, आप सबको नमस्कार। आज प्रधानमंत्री जी आए हैं और जी ट्वेंटी की ऐतिहासिक सफलता के बाद आए हैं। आज कहते हुए गर्व होता है हम बचपन में कहते थे विश्व का कल्याण हो, प्राणियों में सद्भावना हो। अरे केवल भारत का नहीं, विश्व के कल्याण का काम अगर कोई कर रहे हैं तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। और जब पूरे दुनिया में भारत की जय जय हो रही है, मोदी मंत्र गूंज रहा है, हम सबका, देशवासियों का और देश का सम्मान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पूरी दुनिया में बढ़ाया है। इसलिए तालियां बजा के मोदी जी का स्वागत कीजिए, अभिनंदन कीजिए। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा चंद्रयान हमारा चंद्रमा पर उतर रहा था। उतरते हुए देखा सबने? अरे बचपन में हम कहते थे रूस भेज रहा है, अमेरिका भेज रहा है, लेकिन वैज्ञानिकों को प्रणाम और मोदी जी का वंदन और अभिनंदन। आज चंद्रमा पे भारत का चंद्रयान पहुंच गया है, इसलिए हम स्वागत करते हैं प्रधानमंत्री जी आपका। अब सूरज की तरफ भी बढ़ रहे हैं, मंगलयान भी जा रहा है, लेकिन आज ये क्षेत्र अत्यंत प्रसन्न है, आनंदित है, उत्साहित है। बीना और आसपास वालों केवल बीना नहीं, सागर नहीं, विदिशा हो, मुंगा आप अशोकनगर हो, गुना हो, सागर हो, ये बुंदेलखंड की धरती जिसको कांग्रेस ने हमेशा पिछड़ा रखा था, पिछड़ा, पिछड़ेपन का अभिशाप झेलने के लिए मजबूर थी, लेकिन आज ये जो पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बन रहा है, इसमें सीधे पचास हजार करोड़ का निवेश आ रहा है, सीधे पचास हजार करोड़ का। इस पूरे इलाके की तस्वीर बदल जाएगी और यहां की जनता की तकदीर बदल जाएगी। आज मित्रों कई उद्योगपति आए यहां एंसिलरी यूनिट, मतलब छोटी छोटी इकाइयां लगाने के लिए, और जब ये पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बनेगा तब चालीस हजार लोगों को रोजगार मिलेगा, और बनने के बाद जो अन्य यूनिट आएगी भविष्य में दो लाख पंद्रह हजार नौजवानों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा। रोजगार इतनी बड़ी सौगात कि हमारा ये क्षेत्र बदल जाएगा। इसलिए हम प्रधानमंत्री जी को प्रणाम करते हैं और उनका हृदय से अभिनंदन करते हैं। लेकिन बीना वालों, आज केवल बीना को सौगात देने नहीं आए। आज मध्य प्रदेश में अलग अलग जगह, नर्मदापुरम में विद्युत और नवकरणीय ऊर्जा, उसका तीन हजार तीन सौ करोड़ का निवेश, दो नए I T park Indore में पांच हजार करोड़ का निवेश, मेगा इंडस्ट्रियल पार्क रतलाम में पचहत्तर हजार चार सौ करोड़ का निवेश, छह नवीन औद्योगिक क्षेत्र शाजापुर, गुना, मऊगंज, आगरमालवा, नर्मदा नर्मदापुरम, बक्सी, सोलह हजार पांच सौ करोड़ का निवेश, तो लगभग एक लाख पचास हजार दो सौ करोड़ रुपए का निवेश पूरे प्रदेश में भूमि पूजन हो रहा है। वहां भी जनता उपस्थित है और दो लाख छिहत्तर हजार छह सौ से अधिक रोजगार के अवसर सृजित होंगे। दोनों को मिला लिया जाए तो नौजवान बहनों और भाइयों चार लाख रोजगार के अवसर सृजित होंगे। इसे एक बार फिर तालियां बजा के प्रधानमंत्री जी का स्वागत कीजिए, अभिनंदन कीजिए। और इतना ही नहीं, बुंदेलखंड वालों, कांग्रेस ने हमेशा बुंदेलखंड को सूखा रखा, लेकिन मुझे कहते हुए आनंद और प्रसन्नता है, कैन और बेतवा परियोजना हमारी मंजूर हो गई है, सारी औपचारिकताएं पूरी हो गई है। बुंदेलखंड की बीस लाख एकड़ जमीन में सिंचाई होगी। बीस लाख एकड़ जमीन में पूरा बुंदेलखंड बदल जाएगा। अरे कांग्रेस ने कभी इतनी सिंचाई की व्यवस्था की थी क्या? ऐसा नहीं, जोर से बोल के बताओ, की थी क्या? क्या किया कांग्रेस ने? और बीना वालों, बीना नदी कॉम्प्लेक्स तीन हजार तीन सौ करोड़ रुपए की सिंचाई की योजना है। मुझे कहते हुए गर्व है कि कांग्रेस राजा नवाब अंग्रेजों ने केवल साढ़े सात लाख हेक्टर में सिंचाई की थी, वो बढ़ के हो गई है सैंतालीस लाख हेक्टर, और प्रधानमंत्री जी के आशीर्वाद से पैंसठ लाख हेक्टर जमीन में सिंचाई की व्यवस्था होगी। मैं आप सबकी ओर से प्रधानमंत्री जी से प्रार्थना करता हूं कि कैन बेतवा का भूमि पूजन करने भी आप बुंदेलखंड की धरती पर जरूर पधारें। और आप चाहते हैं तो तालियां बजा के फिर आमंत्रित कीजिए प्रधानमंत्री जी को। पूरा प्रदेश बदल रहा है। कांग्रेस ने तबाह और बर्बाद कर दिया था। प्रधानमंत्री जी ने भेजे थे प्रधानमंत्री आवास, दो लाख कमलनाथ जी ने वापस कर दिए। प्रधानमंत्री ने जल जीवन मिशन शुरू किया था दो हज़ार उन्नीस में, कांग्रेस ने शुरू नहीं किया। प्रधानमंत्री जी ने किसान सम्मान निधि शुरू की, लेकिन कांग्रेस ने सूची नहीं भेजी। वो अभिशाप थे मध्य प्रदेश के लिए, लेकिन प्रधानमंत्री जी आज वरदान बन के आए हैं। और एक बात और, आज चौदह सितंबर है, सत्रह सितंबर को माननीय प्रधानमंत्री जी का जन्मदिन है। पिछली बार भी सत्रह सितंबर को प्रधानमंत्री जी आए थे कूनो पालपुर, तब चीता प्रोजेक्ट मंजूर करके आए थे, और आज इतनी बड़ी सौगात देने आए हैं। प्रधानमंत्री जी का जीवन उनके लिए नहीं है, अपने लिए तो सब जीते हैं, कीट पतंगे भी और पशु पक्षी भी। अपने लिए जिए तो क्या जिए, अरे जीते तो वो हैं जो देश के लिए जीते हैं, जनता के लिए जीते हैं। और प्रधानमंत्री जी देश और जनता के लिए जीते हैं। एक एक क्षण देश के लिए उनका समर्पित है। वो दीर्घायु हो, वो चिरायु हो, वो स्वस्थ और प्रसन्न रह के देश का नेतृत्व और दुनिया का नेतृत्व करते रहें, यही भगवान से प्रार्थना है। और अब तो पानी की भी वर्षा ऐसी हुई है महाकाल महाराज की कृपा से कि किसान आनंदित है। एक बार हम सब मध्य प्रदेश की नौ करोड़ जनता की ओर से प्रधानमंत्री जी को जन्मदिन की बधाई देते हैं। ताली बजा के एक बार फिर स्वागत कीजिए। आपका स्वागत और अभिनंदन। आप देश की सेवा करते रहें, हम आपके पीछे चलते रहेंगे। बोलिए भारत माता की, भारत माता की। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद महोदय। माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी की अनुकंपा से मध्य प्रदेश की धरती को जो करोड़ों निवेश की ये जो परियोजनाएं हैं वो अब समर्पित होने जा रही हैं। आपको बता दें कि आज उनचास हजार करोड़ के निवेश से बीपीसीएल बीना रिफाइनरी परिसर में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स का शिलान्यास स्वयं माननीय प्रधानमंत्री महोदय के कस्तूरी करों द्वारा किया जाएगा। साथ ही मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में अठारह सौ करोड़ के निवेश से विकसित होने वाले दस औद्योगिक परियोजनाओं की भी आधारशिला माननीय प्रधानमंत्री जी के शुभ कर कमलों द्वारा रखी जाएगी। नर्मदापुरम जिले में विद्युत एवं नवीकरणीय ऊर्जा उपकरण विनिर्माण औद्योगिक क्षेत्र, इंदौर में दो नए I T park, Ratlam में mega industrial park, Shajapur, Guna, Mauganj, Agar Malwa, Narmadapuram और मक्सी में छह नए औद्योगिक क्षेत्रों का विकास। तो मैं अनुरोध करूंगी माननीय प्रधानमंत्री महोदय आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी से कि आप कृपा करके एक क्लिक के माध्यम से बीपीसीएल बीना रिफाइनरी परिसर में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स एवं मध्य प्रदेश की दस नई औद्योगिक परियोजनाओं का अनावरण करने का कष्ट करें। ये क्लिक यहाँ मंच पर आपके समक्ष आपसे अनुरोध कि आप अपने शुभ कर कमलों द्वारा ये परियोजनाएं समर्पित करें।
धन्यवाद महोदय। हम माननीय प्रधानमंत्री महोदय के आभारी हैं कि आपने इस भारी निवेश की परियोजनाओं को, जो हम कह सकते हैं कि एक चुनौतीपूर्ण कार्य है, उस चुनौती को उपलब्धि में परिवर्तित किया है। और जो व्यक्ति चुनौती को उपलब्धि में परिवर्तित करते हैं, हम उन्हें जिगर वाला कहते हैं। क्यों? क्योंकि जिगर वालों का डर से कोई वास्ता नहीं होता। जिगर वालों का डर से कोई वास्ता नहीं होता, वो पांव रखते हैं वहीं जहां कोई रास्ता नहीं होता। हम आभारी हैं माननीय प्रधानमंत्री महोदय के। और अब बीना रिफाइनरी में उनचास हजार करोड़ की लागत से बनने जा रहे इस पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पर तैयार किया गया एक चलचित्र, एक लघु फिल्म आप सभी के समक्ष प्रस्तुत है।
भारत का हृदय मध्य प्रदेश अपनी समृद्ध कला, संस्कृति, ऐतिहासिक स्थल, राष्ट्रीय उद्यान, प्राकृतिक सौंदर्य, मंदिरों और सुनी अनसुनी वीर गाथाओं के लिए प्रसिद्ध है। दूरदर्शी नेतृत्व के प्रतीक माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में संपूर्ण बुंदेलखंड क्षेत्र में विकास के एक नए युग की शुरुआत हुई है। उनकी अटूट प्रतिबद्धता और अथक कार्यनीति के परिणाम स्वरूप आज भारत आत्मनिर्भरता की ओर तीव्र गति से अग्रसर है। भारत के परिवर्तन की प्रेरक शक्ति माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की सोच के अनुरूप भारत सरकार के मार्गदर्शन में भारत पेट्रोलियम निरंतर प्रयासरत है।
प्रेरणा और प्रगति जब एक साथ जुड़ते हैं तो एक नए युग की नींव पड़ती है। आज हमारा एम पी इसी ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है।
इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए मध्य प्रदेश स्थित वीरों की भूमि बुंदेलखंड क्षेत्र में स्थित बीना रिफाइनरी परिसर में प्रतिवर्ष बाईस सौ किलो टन उत्पादन क्षमता का एक विशाल पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें मध्य प्रदेश सरकार का भी पूर्ण सहयोग प्राप्त हो रहा है। परियोजना की आवश्यकताओं को देखते हुए बीना रिफाइनरी की सात दशमलव आठ M M T P A क्षमता का विस्तार कर ग्यारह M M T P A किया जा रहा है। साथ ही यहां उत्कृष्ट तकनीक वाले एक दशमलव दो M M T P A क्षमता के ethylene cracker complex और डाउनस्ट्रीम पेट्रोकेमिकल संयंत्र की भी स्थापना की जा रही है। लगभग उनचास हजार करोड़ की लागत से बनने वाली इस परियोजना को अगले पांच वर्षों में पूर्ण कर लिया जाएगा। निर्माण के दौरान लगभग पंद्रह हजार लोगों को रोजगार मिलेगा और परियोजना पूर्ण होने के उपरांत एक लाख से अधिक लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलेगा। आजकल पेट्रोकेमिकल से बनी वस्तुओं की मांग बहुत अधिक है, क्योंकि ये मजबूत और टिकाऊ होने के साथ साथ किफायती भी होती है, जैसे pipes, furniture, container, automotive parts, medical उपकरण, विभिन्न प्रकार के फिल्म, कृषि उपकरण, निर्माण कार्य उपयोगी उपकरण इत्यादि। ये परियोजना पूर्ण होने के बाद पूरे बुंदेलखंड क्षेत्र के साथ मध्य प्रदेश में औद्योगिक विकास को नई गति प्राप्त होगी। पेट्रोकेमिकल से संबंधित विभिन्न प्रकार के उद्योग जैसे films, fibre, injection moulding, blow moulding क्षेत्र में निवेश को आकर्षित करेगा। इन उद्योगों के खुलने से क्षेत्र का सामाजिक एवं आर्थिक विकास होगा, साथ ही स्थानीय लोगों को स्वयं का व्यवसाय आरंभ करने के भी अवसर मिलेंगे। इस संयंत्र के आरंभ होने से देश में होने वाले आयात में प्रतिवर्ष लगभग बीस हजार करोड़ रुपए के समतुल्य विदेशी मुद्रा की बचत होगी और देश आत्मनिर्भर भारत की ओर अग्रसर होगा। आज बड़े हर्ष एवं गर्व का क्षण है जब इस महत्वाकांक्षी परियोजना का शुभारंभ माननीय प्रधानमंत्री जी के कर कमलों द्वारा किया जा रहा है।
धन्यवाद। हम सभी लोग ये आशा रखते हैं, लोकः समस्ता सुखिनः भवतु, हर व्यक्ति के घर में, हर व्यक्ति के जीवन में सुख हो। लेकिन आज हम पूरे गौरव के साथ कह सकते हैं कि माननीय प्रधानमंत्री महोदय के कृत्यों के कारण वो सुख आत्मनिर्भरता का रूप लेकर हर घर में पहुंचने वाला है। तो एक बार पुनः जोरदार तालियां हो जाएं माननीय प्रधानमंत्री महोदय के लिए। और अब अठारह सौ करोड़ के निवेश की दस नई औद्योगिक परियोजनाओं पर बनी एक लघु फिल्म का साक्षात्कार यहां मंच से किया जाएगा।
विकसित भारत के निर्माण में मध्य प्रदेश की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। एमपी अजब भी है, गजब भी है और सजग भी है।
सपनों को हकीकत बनाता मध्य प्रदेश।
दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था भारत और केंद्र में बसा है इसका हृदय स्थल मध्य प्रदेश। इसकी सरजमीं पर विकास के अपार अवसर मौजूद हैं। यहाँ सपनों का संगम हकीकत से होता है और भविष्य को संवारा तथा निखारा जाता है। तभी तो राज्य में सवा लाख एकड़ से ज्यादा औद्योगिक लैंड बैंक पर एक से बढ़कर एक उद्योग धंधे पनप रहे हैं, जिसमें सहयोग करता है राज्य का औद्योगिक इंफ्रास्ट्रक्चर, पर्याप्त जलापूर्ति, गुणवत्तापूर्ण सरप्लस विद्युत उपलब्धता और कुशल मैनपावर। राज्य में औद्योगिक विकास की कहानी में नए सोपान को जोड़ते हुए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से दस नवीन विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखी जा रही है। पहली परियोजना जिला नर्मदापुरम में विद्युत और नवीकरणीय ऊर्जा उपकरण विनिर्माण क्षेत्र है। करीब दो सौ सत्ताईस एकड़ में फैली ये परियोजना तीन हजार तीन सौ करोड़ रुपए का निवेश आकर्षित करेगी। इससे स्थानीय स्तर पर छह हजार छह सौ से अधिक प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार के अवसर पैदा होंगे। रतलाम में मेगा इंडस्ट्रियल पार्क परियोजना पचहत्तर हजार चार सौ करोड़ रुपए का निवेश आकर्षित करेगी। इससे एक लाख बहत्तर हजार प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार पैदा होंगे। मालवा क्षेत्र में औद्योगिक विकास को मजबूत बनाने वाली इस परियोजना को दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का भरपूर लाभ मिलेगा। इसमें खाद्य प्रसंस्करण, टेक्सटाइल एवं गारमेंट्स, ऑटोमोबाइल, फार्मा सेक्टर के साथ ही अन्य सेक्टर्स के उद्योग स्थापित होंगे।
मध्य प्रदेश के औद्योगिक विकास को गति मिलेगी और प्रधानमंत्री जी का जो संकल्प है एक वैभवशाली, गौरवशाली, संपन्न, समृद्ध और शक्तिशाली भारत के निर्माण का, तो हम समृद्ध और विकसित मध्य प्रदेश का निर्माण करें।
इंदौर में I T park तीन और चार के होने से I T एवं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विसेज यानी I T E S के क्षेत्र में क्रांति लाने के लिए मध्य प्रदेश तैयार हो चुका है। इस पहल से पांच हजार करोड़ रुपए का निवेश आकर्षित होगा और पच्चीस हजार युवाओं को रोजगार मिलेगा। मक्सी, शाजापुर, गुना, मऊगंज, आगर मालवा और नर्मदापुरम में छह नए औद्योगिक क्षेत्रों के विकास की भी योजना है। ऐसी रणनीतिक पहल का लक्ष्य संतुलित क्षेत्रीय विकास को बढ़ावा देना है। इन परियोजनाओं में सोलह हजार पांच सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का निवेश आकर्षित होगा। इन विकास परियोजनाओं से राज्य के लगभग तैंतीस हजार नागरिकों के लिए रोजगार के अवसर पैदा होंगे। ये परियोजनाएं राज्य में बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध कराने के साथ साथ प्रदेश के नागरिकों के लिए आशा, विकास और उज्जवल भविष्य भी सुनिश्चित करती हैं। विकास लगातार, मोदी जी शिवराज सरकार।
वाकई में हर घर में, हमारे देश में, हर व्यक्ति में, इस धरती में आत्मनिर्भरता के बीज को रोपित करने हेतु हम एक बार पुनः धन्यवाद करते हैं माननीय प्रधानमंत्री महोदय का, जिनके लिए मैं कह सकती हूँ कि सीने में जुनून, आंखों में देशभक्ति की चमक रखते हैं। सीने में जुनून, आंखों में देशभक्ति की चमक रखते हैं। देश के दुश्मनों की सांसें थम जाएं, आवाज में वो धमक रखते हैं। और उनकी आवाज की गर्जना केवल एक ही बात कहती है कि अभी ना पूछो कि मंजिल कहाँ है, अभी तो बस चलने का इरादा ही किया है। न हारे हैं न हारेंगे कभी, ये किसी और से नहीं, हमने खुद से वादा किया है। तो आप सभी की तालियों की गड़गड़ाहट के बीच आमंत्रित करना चाहूंगी हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री महोदय श्री नरेंद्र मोदी जी। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिएगा।
भारत माता की, भारत माता की। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भाई शिवराज जी, केंद्रीय मंत्रिमंडल के मेरे साथी हरदीप सिंह पुरी, एम पी के अन्य मंत्रीगण, सांसद, विधायक और मेरे प्यारे परिवारजनों, बुंदेलखंड की ये धरती वीरों की धरती है, शूरवीरों की धरती है। इस भूमि को बीना और बेतवा दोनों का आशीर्वाद मिला हुआ है। और मुझे तो महीने भर में दूसरी बार सागर आकर आप सभी के दर्शन का सौभाग्य मिला है। और मैं शिवराज जी की सरकार का भी अभिनंदन और धन्यवाद करता हूं कि आज मुझे आप सबके बीच जाकर के आप सबके दर्शन करने का अवसर भी दिया।
पिछली बार मैं संत रविदास जी की उस भव्य स्मारक के भूमि पूजन के अवसर पर आपके बीच आया था। आज मुझे मध्य प्रदेश के विकास, उस विकास को नई गति देने वाली अनेक परियोजनाओं का भूमि पूजन करने का अवसर मिला है। ये परियोजनाएं इस क्षेत्र के औद्योगिक विकास को नई ऊर्जा देगी। इन परियोजनाओं पर केंद्र सरकार पचास हजार करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करने वाली है। आप कल्पना कर सकते हैं पचास हजार करोड़ क्या होता है? हमारे देश के बहुत सारे राज्यों का पूरे साल का बजट भी इतना नहीं होता है जितना आज एक ही कार्यक्रम के लिए भारत सरकार लगा रही है। ये दिखाता है कि मध्य प्रदेश के लिए हमारे संकल्प कितने बड़े हैं। ये सारे प्रोजेक्ट्स आने वाले समय में मध्य प्रदेश में हजारों हजार युवाओं को रोजगार देंगे। ये परियोजनाएं गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों के सपनों को सच करने वाली है। मैं बीना रिफाइनरी के विस्तारीकरण और अनेक नई सुविधाओं के शिलान्यास के लिए मध्य प्रदेश के कोटि कोटि जनों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, आजादी के इस अमृत काल में हर देशवासी ने अपने भारत को विकसित बनाने का संकल्प लिया है। इस संकल्प की सिद्धि के लिए ये जरूरी है कि भारत आत्मनिर्भर हो। हमें विदेशों से कम से कम चीजें बाहर से मंगानी पड़े।
आज भारत पेट्रोल डीजल तो बाहर से मंगाता ही है, हमें पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स के लिए भी दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ता है। आज जो बीना रिफाइनरी में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स का शिलान्यास हुआ है, वो भारत को ऐसी चीजों के उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाने का काम करेगा। बहुत से लोगों को ये पता ही नहीं होता ये जो प्लास्टिक पाइप बनते हैं, बाथरूम में इस्तेमाल होने वाली प्लास्टिक की बाल्टी और मग होते हैं, प्लास्टिक के नल होते हैं, प्लास्टिक की कुर्सी टेबल होती है, घरों का पेंट होता है, कार का बम्पर होता है, कार का डैशबोर्ड होता है, पैकिंग मटेरियल होता है, मेडिकल उपकरण होते हैं, ग्लूकोज की बोतल होती है, मेडिकल सिरिंज होती है, अलग अलग तरह के कृषि उपकरण होते हैं। इन सभी में पेट्रोकेमिकल की बहुत बड़ी भूमिका होती है। अब बीना में बनने वाला ये आधुनिक पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स इस पूरे क्षेत्र को विकास की नई ऊंचाई पर ला देगा, ये मैं आपको गारंटी देने आया हूं। इससे यहां नई नई इंडस्ट्री आएगी, यहां के किसानों, यहां के छोटे उद्यमियों को तो मदद मिलेगी ही। सबसे बड़ी बात है, मेरे नौजवानों को रोजगार के भी हजारों मौके मिलने वाले हैं। आज के नए भारत में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का भी कायाकल्प हो रहा है। जैसे जैसे देश की जरूरतें बढ़ रही है, देश की जरूरतें बदल रही है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भी आधुनिक बनाना उतना ही जरूरी है। इसी सोच के साथ आज यहां इस कार्यक्रम में एम पी के दस नए इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट पर भी काम शुरू किया गया है। नर्मदापुरम में रिन्यूएबल एनर्जी से जुड़ी मैन्युफैक्चरिंग जोन हो, इंदौर में दो नए I T parks हो, रतलाम में मेगा इंडस्ट्रियल पार्क हो, ये सभी मध्य प्रदेश की औद्योगिक ताकत को और ज्यादा बढ़ाएंगे। और जब मध्य प्रदेश की औद्योगिक ताकत बढ़ेगी तो इसका लाभ सबको होने वाला है। यहां के नौजवान, यहां के किसान, यहां के छोटे छोटे उद्यमी, सभी की कमाई बढ़ेगी, सभी को ज्यादा से ज्यादा नए अवसर मिलेंगे। मेरे परिवारजनों, किसी भी देश या फिर किसी भी राज्य के विकास के लिए जरूरी है कि पूरी पारदर्शिता से शासन चले, भ्रष्टाचार पर लगाम कसी रहे। यहां मध्य प्रदेश में आज की पीढ़ी को बहुत याद नहीं होगा, लेकिन एक वो भी दिन था जब मध्य प्रदेश की पहचान देश के सबसे खस्ता हाल राज्यों में हुआ करती थी। आजादी के बाद जिन्होंने लंबे समय तक एम पी में राज किया, उन्होंने भ्रष्टाचार और अपराध के सिवाय एम पी को कुछ भी नहीं दिया। दोस्तों, कुछ भी नहीं दिया। वो जमाना था एम पी में अपराधियों का ही बोलबाला था, कानून व्यवस्था पर लोगों को भरोसा ही नहीं था। ऐसी स्थिति में आखिर मध्य प्रदेश में उद्योग कैसे लगते, कोई व्यापारी यहां आने की हिम्मत कैसे करता? आपने जब हम लोगों को सेवा का मौका दिया, हमारे साथियों को सेवा का मौका दिया, तो हमने पूरी ईमानदारी से मध्य प्रदेश का भाग्य बदलने का भरसक प्रयास किया है। हमने मध्य प्रदेश को भय से मुक्ति दिलाई, यहां कानून व्यवस्था को स्थापित किया, पुरानी पीढ़ी के लोगों को याद होगा कि कैसे कांग्रेस ने इसी बुंदेलखंड को सड़क, बिजली और पानी जैसी सुविधाओं से तरसा कर रख दिया था। आज भाजपा सरकार में हर गांव तक सड़क पहुंच रही है, हर घर तक बिजली पहुंच रही है। जब यहां कनेक्टिविटी सुधरी है तो उद्योग धंधों के लिए भी एक सानुकूल पॉजिटिव माहौल बना है। आज बड़े बड़े निवेशक मध्य प्रदेश आना चाहते हैं, यहां नई नई फैक्ट्रियां लगाना चाहते हैं। मुझे विश्वास है अगले कुछ वर्षों में मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास की नई ऊंचाई छूने जा रहा है। मेरे परिवारजनों, आज का नया भारत बहुत तेजी से बदल रहा है। आपको याद होगा, लाल किले से मैंने गुलामी की मानसिकता से मुक्ति और सबका प्रयास के संबंध में विस्तार से चर्चा की थी। मुझे आज ये देखकर बहुत गर्व होता है कि भारत ने गुलामी की मानसिकता को पीछे छोड़कर अब स्वतंत्र होने के स्वाभिमान के साथ आगे बढ़ना शुरू कर दिया है। और कोई भी देश जब ऐसा ठान लेता है तो उसका कायाकल्प होना शुरू हो जाता है। अभी अभी आपने इसकी एक तस्वीर जी ट्वेंटी समिट के दौरान भी देखी है। गांव-गांव के बच्चे की जुबान पर जी ट्वेंटी शब्द आत्मविश्वास से गूंज रहा है। दोस्तों, आप सभी ने देखा है कि भारत ने किस तरह जी ट्वेंटी का सफल आयोजन किया है। आप मुझे बताइए मेरे दोस्तों, बताएंगे ना? मुझे जवाब देंगे? हाथ ऊपर करके जवाब देंगे? वो पीछे वाले भी जवाब देंगे? सबके सब बोलेंगे? आप मुझे बताइए, जी ट्वेंटी की सफलता से आपको गर्व हुआ या नहीं? आपको गर्व हुआ या नहीं? देश को गर्व हुआ कि नहीं हुआ? आपका माथा ऊंचा हुआ कि नहीं है? आपका सीना चौड़ा हुआ कि नहीं हुआ? मेरे प्यारे परिवारजनों, जो आपकी भावना है वो आज पूरे देश की भावना है। ये जो सफल जी ट्वेंटी हुआ है, इतनी बड़ी सफलता मिली है, इसका श्रेय किसको जाता है? इसका श्रेय किसको जाता है? इसका श्रेय किसको जाता है? ये किसने कर दिखाया? ये किसने कर दिखाया? जी नहीं, ये मोदी ने नहीं, ये आप सबने किया है। ये आपका सामर्थ्य है। एक सौ चालीस करोड़ भारतवासियों की सफलता है दोस्तों। ये भारत की सामूहिक शक्ति का प्रमाण है। और इस सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए दुनिया भर से विदेशी मेहमान भारत आए थे। वो भी कह रहे थे कि ऐसा आयोजन इसके पहले उन्होंने कभी नहीं देखा। देश के अलग अलग शहरों में भारत ने विदेशी मेहमानों का स्वागत किया, भारत दर्शन कराए। ये विविधताएं देख करके, भारत की विरासत को देख करके, भारत की समृद्धि को देख करके वे बहुत ही प्रभावित थे।
हमारे यहां मध्य प्रदेश में भी भोपाल, इंदौर और खजुराहो में भी जी ट्वेंटी की बैठकें हुई और उसमें शामिल होकर के जो लोग गए ना, वो आपके गुणगान कर रहे हैं, आपके गीत गा रहे हैं। मैं जी ट्वेंटी के सफल आयोजन के लिए यहां जो काम करने का अवसर मिला, इसके लिए आप लोगों का भी हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। आप मध्य प्रदेश के सांस्कृतिक, पर्यटन, कृषि और औद्योगिक सामर्थ्य को दुनिया के सामने लाए हैं। इससे पूरे विश्व में मध्य प्रदेश की भी नई छवि निखर कर आई है। मैं शिवराज जी और उनकी पूरी टीम की भी जी ट्वेंटी का सफल आयोजन सुनिश्चित करने के लिए प्रशंसा करूंगा। मेरे परिवारजनों, एक तरफ आज का भारत दुनिया को जोड़ने का सामर्थ्य दिखा रहा है, दुनिया के मंचों पर ये हमारा भारत विश्व मित्र के रूप में सामने आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे दल भी है जो देश को, समाज को विभाजित करने में जुटे हैं। इन्होंने मिलकर के एक इंडी अलायंस बनाया है। इस एनडीए इंडी अलायंस को कुछ लोग घमंडिया गठबंधन भी कहते हैं। इनका नेता तय नहीं है, नेतृत्व पर भ्रम है, लेकिन इन्होंने पिछले दिनों जो मुंबई में उनकी मीटिंग हुई थी, मुझे लगता है उस मीटिंग में उन्होंने आगे एक घमंडिया गठबंधन कैसे काम करेगा उसकी नीति और रणनीति बना दी है। उन्होंने अपना एक हिडन एजेंडा भी तय कर लिया है। और ये नीति रणनीति क्या है, ये इंडी अलायंस की नीति है, एक घमंडिया गठबंधन की नीति है, भारत की संस्कृति पर हमला करने की। इंडी अलायंस का निर्णय है भारतीयों की आस्था पर हमला करो। इंडी अलायंस घमंडिया गठबंधन की नीयत है भारत को जिस विचारों ने, जिस संस्कारों ने, जिस परंपराओं ने हजारों वर्ष से जोड़ा है, उसे तबाह कर दो। जिस सनातन से प्रेरित होकर देवी अहल्याबाई होलकर ने देश के कोने कोने में सामाजिक कार्य किए, नारी उत्थान का अभियान चलाया, देश की आस्था की रक्षा की, ये घमंडिया गठबंधन, ये इंडी अलायंस उस सनातन संस्कारों को, परंपरा को समाप्त करने का संकल्प लेकर के आए हैं। ये सनातन की ताकत थी कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई अंग्रेजों को ये कहते हुए ललकार कर पाई कि मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी। जिस सनातन को गांधी जी ने जीवन पर्यंत माना, जिन भगवान श्री राम ने उनको जीवन भर प्रेरणा दी, उनके आखिरी शब्द बने हे राम। जिस सनातन ने उन्हें अस्पृश्यता के खिलाफ आंदोलन चलाने के लिए प्रेरित किया, ये इंडी गठबंधन के लोग, ये घमंडिया गठबंधन के लोग उस सनातन परंपरा को समाप्त करना चाहते हैं। जिस सनातन से प्रेरित होकर स्वामी विवेकानंद ने समाज की विभिन्न बुराइयों के प्रति लोगों को जागृत किया, इंडी गठबंधन के लोग उस सनातन को समाप्त करना चाहते हैं। जिस सनातन से प्रेरित होकर लोकमान्य तिलक ने मां भारती की स्वतंत्रता का बीड़ा उठाया, गणेश पूजा को स्वतंत्र आंदोलन से जोड़ा, सार्वजनिक गणेशोत्सव की परंपरा बनाई, आज उसी सनातन को ये इंडी गठबंधन तहस नहस करना चाहता है। साथियों, ये सनातन की ताकत थी कि स्वतंत्रता आंदोलन में फांसी पाने वाले वीर कहते थे कि अगला जन्म मुझे फिर ये भारत मां की गोद में देना। जो सनातन संस्कृति संत रविदास का प्रतिबिंब है, जो सनातन संस्कृति माता शबरी की पहचान है, जो सनातन संस्कृति महर्षि वाल्मीकि का आधार है, जिस सनातन ने हजारों वर्षों से भारत को जोड़े रखा है, ये लोग मिलकर अब उस सनातन को खंड खंड करना चाहते हैं। आज इन लोगों ने खुल करके बोलना शुरू किया है, खुल करके हमला करना शुरू करके दिया है। कल ये लोग हम पर होने वाले हमले और बढ़ाने वाले हैं। देश के कोने कोने में हर सनातनी को, इस देश को प्यार करने वाले को, इस देश की मिट्टी को प्यार करने वाले को, इस देश के कोटि कोटि जनों को प्यार करने वालों को, हर किसी को सतर्क रहने की जरूरत है। सनातन को मिटाकर ये देश को फिर एक हजार साल की गुले में गुलामी में धकेलना चाहते हैं, लेकिन हमें मिलकर ऐसी ताकतों को रोकना है। हमारी संगठन की शक्ति से, हमारी एकजुटता से उनके मंसूबों को नाकाम करना है। मेरे परिवारजनों, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रभक्ति की, जनशक्ति की भक्ति की और जनसेवा की राजनीति के लिए समर्पित है। वंचितों को वरीयता, यही भाजपा के सुशासन का मूल मंत्र है। भाजपा की सरकार एक संवेदनशील सरकार है। दिल्ली हो या भोपाल, आज सरकार आपके घर तक पहुंचकर आपकी सेवा करने का प्रयास करती है। जब कोविड का इतना भयंकर संकट आया तो सरकार ने करोड़ों देशवासियों का मुफ्त टीकाकरण कराया। हम आपके सुख दुख के साथी हैं। हमारी सरकार ने अस्सी करोड़ से अधिक देशवासियों को मुफ्त राशन दिया। गरीब का घर का चूल्हा जलते रहना चाहिए, गरीब का पेट भूखा नहीं रहना चाहिए। हमारी कोशिश यही थी कि कोई गरीब, दलित, पिछड़े, आदिवासी परिवार की मां को अपना पेट बांधकर सोना न पड़े। वो मां इस बात से ना तड़पे कि मेरा बच्चा भूखा है। इसलिए गरीब के इस बेटे ने गरीब के घर के राशन की चिंता की, गरीब मां की परेशानी की चिंता की, और ये दायित्व आप सबके आशीर्वाद से आज भी मैं निभा रहा हूं। मेरे परिवारजनों, हमारा ये निरंतर प्रयास है कि मध्य प्रदेश विकास की नई बुलंदियों को छुए, मध्य प्रदेश के हर परिवार का जीवन आसान हो, घर घर समृद्धि आए। मोदी की गारंटी का ट्रैक रिकॉर्ड आपके सामने है। उनकी ट्रैक रिकॉर्ड सुना करिए, मेरा ट्रैक रिकॉर्ड देखा करिए। मोदी ने गरीबों को पक्के घर की गारंटी दी थी। आज मध्य प्रदेश में ही चालीस लाख से ज्यादा परिवारों को पक्के घर मिल चुके हैं। हमने घर घर टॉयलेट की गारंटी दी थी, ये गारंटी भी हमने पूरी करके दिखाई। हमने गरीब से गरीब को मुफ्त इलाज की गारंटी दी थी। हमने हर घर बैंक अकाउंट खुलवाने का गारंटी दी थी। हमने माताओं बहनों को धुएं से मुक्त रसोई की गारंटी दी थी। ये हर गारंटी आपका सेवक ये मोदी आज पूरी कर रहा है। हमने बहनों के हितों को ध्यान में रखते हुए इस रक्षाबंधन पर गैस सिलेंडर की कीमतों में भी बड़ी कमी कर दी। इससे उज्ज्वला की लाभार्थी बहनों को अब सिलेंडर चार सौ रुपये और सस्ता मिल रहा। उज्ज्वला की योजना कैसे हमारी बहनों बेटियों का जीवन बचा रही है, ये हम सभी जानते हैं। हमारा प्रयास है एक भी बहन बेटी को धुएं में खाना ना बनाना पड़े, और इसलिए कल ही केंद्र सरकार ने एक और बड़ा निर्णय लिया है। अब देश में पचहत्तर लाख और बहनों को मुफ्त गैस कनेक्शन दिया जाएगा। कोई भी बहन गैस कनेक्शन से छूटे नहीं, ये हमारा मकसद है। एक बार तो हमने काम पूरा कर दिया, लेकिन कुछ परिवारों में विस्तार हुआ, परिवार में दो हिस्से हुए तो दूसरे परिवार को गैस चाहिए, उसमें जो कुछ नाम आए हैं उनके लिए ये नई योजना लेकर के हम आए हैं। साथियों, हम अपनी हर गारंटी को पूरा करने के लिए पूरी ईमानदारी से काम कर रहे हैं। हमने बिचौलियों को खत्म कर हर लाभार्थी को पूरा लाभ देने की गारंटी दी थी। इसका एक उदाहरण प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि भी है। इस योजना के लाभार्थी हर किसान को अट्ठाईस हजार रुपये सीधे उनके बैंक खाते में भेजे गए। इस योजना पर सरकार दो लाख साठ हजार करोड़ रुपए से अधिक खर्च कर चुकी है। साथियों, बीते नौ वर्षों में केंद्र सरकार का यह भी प्रयास रहा है कि किसानों की लागत कम हो, उन्हें सस्ती खाद मिले। इसके लिए हमारी सरकार ने नौ वर्ष में दस लाख करोड़ रुपए से ज्यादा सरकारी तिजोरी में से खर्च किया है।
आज यूरिया की बोरी, आप जो खेत में यूरिया लेके जाते हो ना मेरे किसान भाइयों बहनों, ये यूरिया की थैली अमेरिका में तीन हजार रुपए में बिकती है, लेकिन वही बोरी मेरे देश के किसानों को हम सिर्फ तीन सौ रुपये में पहुंचाते हैं और इसके लिए दस लाख करोड़ रुपया सरकारी खजाने से खर्च किया। आप याद करिए, जिस यूरिया के नाम पर पहले हजारों करोड़ रुपए के घोटाले हो जाते थे, जिस यूरिया के लिए किसानों को दिन रात लाठियां खानी पड़ती थी, अब वही यूरिया कितनी आसानी से हर जगह उपलब्ध हो रहा है। मेरे परिवारजनों, सिंचाई का महत्व क्या होता है ये बुंदेलखंड से बेहतर कौन जानता है। भाजपा की डबल इंजन सरकार ने बुंदेलखंड में अनेक सिंचाई परियोजनाओं पर काम किया है। केन बेतवा लिंक नहर से बुंदेलखंड सहित इस क्षेत्र के लाखों किसानों को बहुत लाभ होने वाला है और जीवन भर होने वाला है, आने वाली पीढ़ियों के लिए भी होने वाला है। देश की हर बहन को उसके घर में पाइप से पानी पहुंचाने के लिए भी हमारी सरकार निरंतर परिश्रम कर रही है। सिर्फ चार वर्षों में ही देश भर में लगभग दस करोड़ नए परिवारों तक नल से जल पहुंचाया गया है। मध्य प्रदेश में भी पैंसठ लाख परिवारों तक पाइप से पानी पहुंचाया जा चुका है। इसका बहुत अधिक लाभ मेरे बुंदेलखंड की माताओं बहनों को हो रहा है। बुंदेलखंड में अटल भूजल योजना के तहत पानी के स्रोत बनाने पर भी बड़े स्तर पर काम हो रहा है। साथियों, हमारी सरकार इस क्षेत्र के विकास के लिए, इस क्षेत्र के गौरव को बढ़ाने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है, पूरी तरह से आपको समर्पित है। इस साल पांच अक्टूबर को रानी दुर्गावती जी की पांच सौवीं जयंती है।
डबल इंजन की सरकार इस पुण्य अवसर को भी बहुत धूमधाम से मनाने जा रही है। साथियों, हमारी सरकार के प्रयासों का सबसे अधिक लाभ गरीब को हुआ है, दलित, पिछड़े, आदिवासी को हुआ है, वंचितों को वरीयता का, सबका साथ सबका विकास का यही मॉडल आज विश्व को भी राह दिखा रहा है। अब भारत दुनिया की टॉप थ्री, पहले तीन में, पहले तीन अर्थव्यवस्था में आने का लक्ष्य लेकर के काम कर रही है। भारत को टॉप थ्री बनाने में मध्य प्रदेश की बड़ी भूमिका और मध्य प्रदेश उसको निभाएगा। इससे यहां के किसानों, यहां के उद्योगों, यहां के नौजवानों, उनके लिए नए नए अवसर तैयार होने वाले हैं। आने वाले पांच साल मध्य प्रदेश के विकास को नई बुलंदी देने के हैं। आज जिन प्रोजेक्ट्स की नींव हमने रखी है, ये मध्य प्रदेश के तेज विकास को और तेजी देंगे। इतनी बड़ी तादाद में आप विकास के इस उत्सव को मनाने के लिए आए, विकास के उत्सव में भागीदार हुए और आपने आशीर्वाद दिया, इसके लिए मैं आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं। मेरे साथ बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। धन्यवाद।
धन्यवाद महोदय। हम देख सकते हैं कि यहाँ पधारे हुए हर व्यक्ति के अंदर, हर आगंतुक के अंदर आपने प्रेरणा का भाव संचार कर दिया है। तो एक बार जोरदार तालियों से अभिनंदित करेंगे माननीय प्रधानमंत्री महोदय को। आपका आभार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम बिल्कुल ये कह सकते हैं कि माननीय प्रधानमंत्री महोदय के यहाँ पधारने से हम न केवल कृतार्थ हुए हैं बल्कि धन्य हो गए हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शिल्पा भावना करबद्ध रूप से एक बार पुनः आप सभी लोगों को प्रणाम करती है। धन्यवाद। जय हिंद।
आ जाते हैं, वचन पत्र गारंटी और दे दा के भूल जाते हैं। अरे कर्जा माफ की कही थी, सबका कर्जा माफ किया था क्या? बेरोजगारों को भत्ता दिया था क्या? समूह का कर्ज माफ किया था क्या? कुछ किया ही नहीं। ये कहते हैं और हम करते हैं। मेरी बेटियां स्कूटी पे बैठी हैं, ये वो बेटियां हैं जो अपने अपने स्कूल में बारहवीं में पहले नंबर पे आई थी। मामा ने वचन दिया था कि पहले नंबर पे आने वाली बेटियां हो चाहे बेटा हो, मामा स्कूटी दिलवाएगा, और मेरी बेटियां आज स्कूटी पे बैठी हैं। मेरे बहनों और भाइयों, परिवार की तरह हर काम देखिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पांच किलो निःशुल्क अनाज अगर देते हैं तो करोड़ों करोड़ गरीब बहनों और भाइयों को देते हैं। दिया था कभी कांग्रेस ने? दूसरी हमारी जरूरत दूसरी हमारी जरूरत रहने की जमीन और मकान। तो।